आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको अपनी गलतियाँ भी बताने वाली हूँ और कस्टमर ने यदि आपके साथ मीन मोमेंट में ही केक के डिज़ाइन चेंज कर दी है और आपने उस डिज़ाइन की तैयारी करके रखी थी तो अभी आप उसको कैसे मैनेज करेंगे वो भी आपको आगे बताने वाली हूँ। सबसे पहले आप केक टिन रेडी कर दीजिए। ये सेवन इंच का केक टिन था। फिर आपको लेना है प्रीमिक्स या आप स्क्रैच से बनाना चाहते हैं तो आप उससे बनाइए। और मुझे बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि आखिर तुम करती क्या हो, तुमसे आता क्या है, बस प्रीमिक्स से स्पॉन्ज बना लेती हो और क्रीम लगा देती हो। कि मैं आपको एक बात बता दूँ, जब हम अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो हमारे पास काम बहुत ज़्यादा होता है और हमारे पास टाइम बहुत कम होता है। और यदि मैं हर बार हर ऑर्डर के लिए स्क्रैच से केक बनाऊंगी, हर बार सारी चीज़ों का मेज़रमेंट लूँगी, मैदा, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, तो मेरा बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। सीधी सी बात है, वो वाला केक बहुत टेस्टी होता है और उस केक में ज़्यादा कॉस्ट आती है, उस केक का प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा होता है। और फिर कस्टमर का कहना होता है कि बेकरी में ढाई सौ, दो सौ साठ में हाफ के जी का केक मिल जाता है, आप लोग कुछ ज़्यादा ही पैसे लेते हो। थोड़ा सा हम अपने टाइम को मैनेज करने के लिए हम प्रीमिक्स का यूज़ करते हैं।
हो।
आप चाहो तो प्रीमिक्स घर में भी बनाकर स्टोर कर सकते हो या फिर आप मार्केट से भी परचेज कर सकते हो। हम होम बेकर्स का केक बेकरी के कंपैरिजन में ज़्यादा फ्रेश और टेस्टी होता है, तभी हमें इतने ऑर्डर्स मिलते हैं।
हो।
क्योंकि कस्टमर यदि एक घंटे पहले भी ऑर्डर देते हैं ना, तो हम क्यों ना प्रीमिक्स से केक बनाएं, बट हम तुरंत स्पॉन्ज बेक करते हैं, तुरंत क्रीम बनाते हैं और फ्रेश केक बनाकर कस्टमर को देते हैं। यदि आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो आप प्रीमिक्स, क्रीम ये सब चीज़ें घर पे बना के नहीं यूज़ कर सकते हो, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी की नीड होगी।
है।
जैसे मुझे मंथ में कम से कम टेन टू फिफ्टीन के जी प्रीमिक्स की नीड होती है, तो मैं।